Hello everyone, welcome to our channel. इस वीडियो में देखेंगे कक्षा तीन के विषय हिंदी के Quiz abhyaas का सॉल्यूशन। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन फर्स्ट है, क्रिया पर रिक्त स्थान का प्रभाव पड़ता है। तो क्रिया पर प्रभाव पड़ता है लिंग वचन दोनों का, ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौरव रोता है वाक्य में कौन सी क्रिया है? रोना, क्या रोना, क्या किसका रोना? तो यहाँ आंसर नहीं आता है, तो यहाँ हो जाएगा अकर्मक क्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है? रमेश मिठाई खाता है, क्या खाता है, क्या का आंसर आ रहा है? मिठाई। रेलगाड़ी चलती है, क्या चलती है, कैसे चलती है, ये जो है आंसर आपका नहीं आ रहा है, तो यहाँ ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। अकर्मक क्रिया वाला एग्जाम्पल रेलगाड़ी चलती है, चलना कोई अकर्मक क्रिया का एग्जाम्पल होता है। निम्न में से किस वाक्य में सकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है? सांप रेंगता है, सविता फल खाती है। तो सकर्मक क्रिया यानी कर्म के साथ, सविता क्या खाती है? फल खाती है। कौन खाती है? सविता खाती है। तो यहाँ आंसर मिल रहा है आपको, तो यहाँ ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कोई क्रिया हो चुकी हो तो क्या कहलाता है? क्या जब क्रिया हो चुकी होती है तो वह कहलाता है भूतकाल। ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा। वाक्य वह घर क्यों गया में कौन सा काल का भेद है? काल का भेद कौन सा है? वह घर क्यों गया मतलब भूतकाल का वाक्य है, तो यहाँ हो जाएगा आपका ऑप्शन सेकंड करेक्ट, भूतकाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान काल उस काल को कहते हैं जब कार्य चल रहा होता है। ठीक है, अभी जैसे मैं क्वेश्चन बोल रही हूँ तो ये क्या है? वर्तमान काल का है, एग्जाम्पल है, तो यहाँ ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा, कार्य चल रहा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काल जिसमें कार्य होना होता है उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ होता है भविष्य काल, जिसमें हम सोचते हैं कि कल वो कार्य करना है हमें, कल वहाँ जाना है, कल स्कूल जाना है, तो इस तरह से जो एग्जाम्पल होते हैं वो भविष्य काल के होते हैं, तो यहाँ ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा। का संयुक्ताक्षर से बने शब्द को पहचानिए, तो यहाँ का से बना हुआ शब्द है मक्का, जिसमें का आ रहा है। ठीक है, ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है ब संयुक्ताक्षर से बने शब्द को पहचानिए, तो यहाँ हो जाएगा डिब्बा। ठीक है, नेक्स्ट है श संयुक्ताक्षर से बने शब्द को पहचानिए, तो यहाँ है कक्षा। ठीक है, नेक्स्ट है त्रय संयुक्ताक्षर से बने शब्द को पहचानिए, यहाँ त्रय से शब्द बना है पवित्र। इसी तरह से कंप्लीट होता है कक्षा तीन के विषय हिंदी के Quiz abhyaas का सॉल्यूशन। इसी तरह हम आपकी कक्षा से रिलेट और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस देखते रहेंगे। हमने जो Quiz abhyaas के सॉल्यूशन है सभी विषयों से रिलेट देख लिए हैं, तो अगर किसी भी कारणवश कोई भी वीडियो मिस कर दिया तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट से जाकर के उन वीडियोस को चेकआउट कर सकते हैं। इसी तरह हम आपकी कक्षा से रिलेट और भी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ लाते रहेंगे, तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।